हालो स्ट्रेंट्स कैसे हैं आप सभी इस सेशन में हम डिटेल से डिसकस करने वाल हैं फेक्ट और प्रूप के साथ कुछ रियलिटी कुछ मिद को लेकर जिनकी वज़़े से बिना किसी इन्फोर्मेशन के कुछ भी वीडियो बना रहे हैं कई सेशन में हम डिटेल से डिसकस करेंगे उस मित को लेकर रियलिटी को लेकर जो आगके बीच में फिला रखी है हालेंगे उन teacher को इस session में तो expose नहीं करूँगा लेकिन जरूर रही तो detail से उनका एक expose वीडियो जरूर आपको देखने को मिलेगा last year भी मैंने इसे 2-3 तीन सार एस educator थे जिनका expose किया था बहुत अच्छे से इस्टूरेंट को काँपी जर्दा मिस्काइड कर चुके थे लेकिन एक्सपोज वीडियो होने के बाद उनका वीडियो बनाने का जो तरीका था वो भी बदल गया और कई educator ने तो वीडियो बनाना ही बंद कर दिया क्योंकि आपको पता है एसね पिकेसल के वीडियो और चुलू कर सकते हैं रहे अब ऑपने प्रचंगा आएगा और प्राउसर inhब हो नया एक और इन posled Да mês यह आएगा ये इस तो एक पर तरीके से देरखा आपको, डिटेल से LGBT क्रैटेरिय आएगा, डिटेल से seat metrics आएगा, यह जो seat metrics अभी available है, यह पुराना है, अभी update होकर आएगा, जो नए program add हुए है, वो भी आपके update होकर आएगे और ये जो information browser आप read करके वीडियो बना रहे हो, student को गुम्रा करे हो बेकू बना रहे हो यह नॉर्मल स्टुडेंट नहीं है यह आप से बदला लेंगे जरूर आप यह कमेंट बोक्स में यह नॉर्मल स्टुडेंट नहीं है आपको मैं याद ला दूं फिर भी यह जो ओडियंस है यह देश के भावी IAT, NIT में जाने वाले हैं अ काउंसलिंग स्टा ओने से पहले आपका काउंसलिंग प्रिय होगा और जिसके प्र कैसे करें इसके साथ चीड को यह नहीं लेना चाहता है तो उसको reject and quit केसे करें इसके रिगारिंग पुरा डिटेल से आपको information ब्राउच रहेगा जैसे information ब्राउच रहेगा उसका में लाइव सेशन में डिटेल से आपको समझा भी जाएंगे तो आपको चिंता करने के जरूद नहीं है अभी आपको क्रेटरिया को लेकर ज्यादा कंफूज होने के जरूद नहीं से नया information ब्राउच राने दो आप एडिमिशन ब्राउचर उसमें हम डिटेल से आपको समझाएंगे वह आने के बाद ही आपको च्वाइस्पिलिंग ओडर सेट करना है क्योंकि आपको उनीक को चूज करना है जि किसे होते हैं किसे में होते हैं फोफज जोदफुर में इसके साथ आईसमें भी हो सकते हैं बिलाई में, तिरूपती में, जम्मू में, इन में sport round होते हैं इस्ट्वेंट से, और ये जो sport round होते हैं, किस वज़ा से होते हैं, seat खाली रहने की वज़ा से, आपको पता है, चार round होते हैं, आज कल पिछले 2-3 वरसों से, तो चार round के अंदर, जो seat fill up हो जाती है पूरी, लेक इस्टों को फिर से fill up करने के लिए, आपको क्या होता है, sport round होता है, sport round individual IIT अपना-पना connect करते हैं, जिसका लिंक आपको description मिल जाएगा, उसको आप detail से पुरा watch कीजिए, ताकि आपका हरे doubt क्लियर हो जाए, sport round के regarding, sport round को कोन participate कर सकता है, ये भी आप ध्यान से सुन लीजिए, sport round को वह contents participant कर सकते हैं, जिनको regular round में या तो seat मिली नहीं, अगर मिली तो उसनों ने accept नहीं किया, तो जिन श्ट्रेंट नहीं किया, या admission नहीं लिया, या उनको मिली नहीं, तो वो सभी students क्या कर सकते हैं, participate कर सकते हैं sport round को, हालंकि JEM exam qualify करना जरूरी है, जो exam को qualify कर चुके है जेम को वह स्ट्रेंट इस्पोर्ट आउन को participate कर सकते हैं अगर आपको एन आइटी मिल चुकी है तो भी आप IIT के इस्पोर्ट आउन पार्टिस्वेट कर सकते हैं लेकिन आपको जैसे मैं एक्जाम्पल दूँ किसी स्ट्रेंट को IIT जम्मू मिल चुका है और उसनी सीट को accept कर लिया सीट को क्या कर लिया? अब IIT जोदपुर में स्पोर्ट आउन निकला तो वो सोच रहे है जम्मू से निकल कर मैं जोदपुर चला जाऊं तो अच्छा रहेगा लेकिन उसनी अगर जम्मू में इस सीट को accept कर लिया तो वो जोदपुर का स्पोर्ट आउन पाटिस्वेट नहीं कर पाएगा अगर आप जबदस्ती फोरम को फिल भी कर देंगे वहाँ चले भी जाएंगे तो आपको reject कर देंगे क्योंकि उनके पास पुरा डाटा होता है किस IIT में किस इस्ट्वेंट ने एडिमिंशन लिया वो पुरा मेपिंग करके या आपको फाइनल एडिमिंशन देते हैं साला की स्पोर्ट आउंगा वो वीडियो जो मैं बता रहा हूं उसको आप जरूर वोच कर लेना इसके साथ इस्ट्वेंट सा आपका होता है केटेगरी सर्टिविट को लेकर कई इस्ट्वेंट बोल रहे हैं सर जेम की वेबसाइट पर तो यह लिखा है वो लिखा है आप बोल रहे थे एक वीडियो में कि आपको CCMN काउंसलिंग के लिए 31st March या 1st April 2024 के बाद का चाहिए जिहां एस्ट्वेंट से अगर आप इसके बाद आप अपलाई करना अगर आप CCMN काउंसलिंग पार्टिविट करना चाहते हो तो IAT में तो चल जाएगा हाला कि कुछ IAT में नहीं चलेगा उनके फिजिकल रिपोर्टिंग में अभी जो आपके एक साल पुराना जो OBC-NCL के लिए रिक्वाइर करेंगे तो आपको बना ले ना इसको बदलते हैं वक्त नहीं लगता है आप मेरे वीडियो देख लो ठीक है इसके साथ हम बात करते हैं काउंसलिंग को लेकर कि क्या सरा हम दोनों काउंसलिंग को पार्टिवेट कर सकते हैं अगर आपको IAT में भी सीट मिल गया, NIT में भी मिल गया तो कोई प्रोब्लम नहीं है आप एक एड्मिशन ले सकते हैं अगर आपको IAT में जाना है तो आप NIT से अपना सीट विड्रो कर सकते हैं एक लिमिटेड टाइम होता है लास्ट सिक्स राउंड से पहले आप अपनी स लेम करो चाहे नाइजर का एड्मिशन लो या आईजर का आपको नया SC या ST certificate बनाने की जरूत नहीं है यह SC-ST student भी ध्यान रखना तो यह हो गया कि आप कोई भी काउंसलिंग कर सकते हैं अगर आपको तीन जगह भी एड्मिशन मिल गया तो भी आप एक जगह चूज कर सकते हैं आपके एड्मिशन पे किसी परकार का कोई effect नहीं होगा इसके साथ इस्ट्रेंट्स हम बात करें इंटर्व्यू को लेकर भहुत ज़्यादा इस्ट्रेंट कन्फूज हो रहें कि सर तो आईटी में जो जोइंट पीस्टी प्रोग्राम है जैसे आपका आईटी कानपुर एड्मिशन ले सकते हैं बिना इंटर्व्यू के इंटर्व्यू कहां होते हैं सर हमने सुना था एक बार कहां सुना था अरे इंटर्व्यू होते हैं डियर लेकिन वो नाईजर में या आईजर में उनके इंटीग्रेटट प्रोग्राम के लिए होते हैं आईटी में नहीं हो है LGBT criteria को लेकर क्या सरा IAT में किसी परकाल के परसेंटेज की जरुत है जिन इस्ट्वेंट्स IAT में आप किसी भी प्रोग्राम में एडमिर्शन ले रहे हो तो आपके एक कोई मेंटर नहीं करता है आपको 40 परसेंट या 35 है आप बस detto परस होना उपाइजड क से का जऑनरल AWS OBC से बिलोंग करते हो तो आपके 60% होने चाहिए हाँ अगर आपका Owners degree है तो आपको हो सकता admission मिल जाए बट ये शोर नहीं होता है और SCST वालों को 55% चाहिए तो ये CCMN counselling में percentage का criteria रहता ही है और special LGBT criteria का भी बहुत बड़ा role रहता है जिसको लेकर हम आगे next session में details से discuss करने वाले आज की session में इतना